नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। देखिए, राजधानी Patna में पुलिस प्रशासन पर अब कई सवाल उठ रहे हैं। गश्ती टीम पर सवाल उठ रही है कि आखिर Patna में जो घटनाएं हो रही हैं उन पर लगाम क्यों नहीं लगाया जा रहा है और किस तरीके की घटना हो रही है वो अभी हम आपको बताएंगे। राजधानी Patna में छिनतई की घटनाएं लगातार बढ़ चुकी है और ऐसे में पुलिस प्रशासन भी अलर्ट हो चुका है कि आखिर लगातार ये घटनाएं बढ़ कैसे रही है। हम आठ ऐसे वाक्य आपको बताएंगे जो राजधानी Patna के सड़कों पर घटित हुई है। पांच थाना अंतर्गत जो क्षेत्र आता है उस पर भी सवाल उठ रहा है कि आखिर पेट्रोलिंग टीम कर क्या रही है कि बेखौफ होकर अपराधी एक कर एक घटना को अंजाम दे रहे हैं। हर दिन हो रही है छिनतई की घटनाएं, पुलिस की गश्ती पर सवाल। और दूसरे तरफ अब हम बताएंगे कि आखिर कहां-कहां ये तमाम घटनाएं अपराधी कर रहे हैं और किस तरीके से अपराधी बेखौफ हो चुके हैं। 10 अप्रैल आनंदपुरी में लाइब्रेरी से लौट रही छात्र का मोबाइल झपटकर शातिर हुआ फरार, ये 10 अप्रैल का मामला है। 13 अप्रैल गांधी मैदान ट्रैफिक थाना के सामने बाइक सवार शातिर मोबाइल झपटकर फरार, ये 13 अप्रैल का मामला था। 14 अप्रैल राजीव नगर के रामनगरी मोड़ के पास बाइक सवार शातिर मोबाइल छीनकर फरार। 17 अप्रैल का जो मामला है वो कदम कुआं के पिरबहानी में सिपाही के हाथ से मोबाइल छीनकर शातिर हुआ फरार, यानी कि सिपाही से भी डर नहीं है और सिपाही के भी हाथों से मोबाइल छीने जा रहे हैं। तो सिपाही जी भी आप भी सावधान रहिए क्योंकि घटनाएं बढ़ रही हैं। अब तो आप लोगों के मोबाइलों को भी छीना जा रहा है। अब हम बात कर लेते हैं चैन स्नैचिंग के मामले को। देखिए, 10 अप्रैल को बाइक सवार शातिर ने अल्पना मार्केट से घर लौट रही महिला के गले से चैन झपटकर फरार हो गया। यह मामला भी दर्ज कराया गया। 12 अप्रैल को पत्रकार नगर के विजय नगर में सब्जी लेकर लौट रही महिला के गले से चैन झपट्टा मार शातिर फरार हो गया। 14 अप्रैल की घटना हम आपको बताने जा रहे हैं जो कि राजीव नगर रोड की है। राजीव नगर रोड नंबर 5 में मॉर्निंग वॉक के दौरान महिला के गले से चैन छीनकर शातिर फरार। अब 14 अप्रैल को एक और घटना हुई जो कि सचिवालय गेट नंबर 6 के पास से महिला के पर्स को झपट्टा मार शातिर फरार हो गया। पर्स में था कैश व चैन, यानी कि अब झपट्टा मारी राजधानी Patna में काफ़ी तेज हो चुकी है और ऐसे में बिहार पुलिस और Patna पुलिस पर सवाल उठ रहे हैं। हालांकि Patna के सिटी एसपी ने स्पष्ट कर दिया है कि तमाम जो थाने अंतर्गत में ये तमाम घटनाएं घटित हुई हैं, उन तमाम थानों को निर्देश दिया गया है कि गश्ती ज़्यादा से ज़्यादा करें और जो भी इन तमाम घटनाओं में संलिप्त हैं उन पर कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए, उन्हें जल्द से जल्द पकड़ा जाए। मगर सवाल यह है कि राजधानी Patna में जिस तरीके से बेखौफ होकर झपट्टा मारी छिंतौरी चल रही है।